लिूपिनिब पाम नेबूलाइजर उपकरण से सुरक्षा आवरण को हटाएं दोनों सिरों पर दिये गए रिलीज बटनों को दबा कर मुख्य यूनिट से दबा के कंटेनर को निकालें ये लैच तंत्र को अलग कर देगा किनारे के नीचे अपना अंगूठा लगाकर हलके से उपर की ओर धक्का देते हुए मेश कैप को हटाएं और कैप को पीछे की ओर तब तक जुकाएं जब तक ये लंबवत न हो जाएं और इसे सीधे उपर की ओर उठाएं दवा के कंटेनर को भर दें और मेश कैप को दोबारा लगाएं दवा के कंटेनर को मुख्य यूनिट में स्थापित करें आपको क्लिक की आवाज सुनाई देनी चाहिए ताकि ये सुनिश्चित हो जाए कि दवा का कंटेनर मुख्य यूनिट में पसके बैठ गया है मास्क अडैप्टर को लें और इसे दवा के चेमबर के ऊपर मुख्य यूनिट में स्थापित करें लिूपिनिब से आपको मास्क अडैप्टर पर अपनी आवशक तानुसार या तो एक मास्क या एक माउथ पीस को उप्योग करने का एक विकल्प मिलता है माउथ पीस या मास्क को अडैप्टर पर स्थापित करें एक माउथ पीस का उप्योग करने के दोरान आपको माउथ पीस के चारो और उठों को रखते हुए अपने मुझ से पकड़ने और लिूपिनिब को हलका सा जुकाने और सामान्य रूप से सांस लेने की आवशक्ता होगी मास्क को उप्योग करने के दोरान अपनी नाक और मुझ को मास्क से ढख लें और सामान्य रूप से सांस लें मास्क में एक इलास्टिक बैंड भी लगा होता है जिसे आपके सिर के चारो और पहना जा सकता है ताकि मास्क आपकी नाक और मुझ पर कस कर लग सके Nebulization के लिए On-Off बटन को दबाएं और रोकने के लिए इसे दोबारा दबाएं Lupinib द्वारा Nebulization की दो प्रणालियां हैं Continuous Nebulization Mode, Manual Nebulization Mode Continuous Nebulization Mode के लिए आपको On-Off बटन को दबाने और Nebulization शुरू करने के लिए इसे जल्दी से छोड़ने की आवश्यक्ता होगी Nebulization को रोकने के लिए On-Off बटन को दोबारा दबाएं और जल्दी से छोड़ें Manual Nebulization Mode के लिए आपको On-Off बटन को लगभग 2 सेकंड तक दबाकर रोके रहने की आवश्यक्ता होगी इस क्रिया के कारण Lupinib केवल तभी Nebulize करेगा जब आप On-Off बटन को दबाते रहेंगे और इसे रोक देगा जब आप बटन से अपनी उंगली हटा लेंगे Manual Mode का लाभ ये है कि आप अपने Inhalation या Exhalation के अनुसार Nebulization को समायोजित कर सकते हैं और इससे दवा का नुकसान न्यूनतम हो सकता है